हेलो दोस्तों दोस्तों मेरा नाम tribhuwan singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूँ और आज मैं Greater Noida की Paramount golf forest सोसाइटी के अंदर एक विला दिखाने वाला हूँ। थ्री प्लस सर्वेंट का विला है, साढ़े सत्रह सौ स्क्वायर फीट, सत्रह सौ बयालीस स्क्वायर फीट का बिल्डअप एरिया है, अस्सी गज का प्लॉट एरिया है। मेरे बैक साइड में आप विला देखें, ये विला है, इसका पूरा आप बाहर का फसाड देखें, एक बार इस ऊपर तक दिखाओ। ये साढ़े सत्रह सौ स्क्वायर फीट का विला है, थ्री बेडरूम है इसके अंदर, यूटिलिटी रूम है और आपका लिविंग रूम है, किचन है। अगर आप ग्राउंड फ्लोर में देखें तो ग्राउंड फ्लोर में सिर्फ लिविंग रूम मिलता है, एक वॉशरूम मिलता है और आपको किचन मिलता है। फर्स्ट फ्लोर में दो बेडरूम मिलते हैं, दो बेडरूम के साथ दो वॉशरूम मिलते हैं और इसके बाद सेकंड फ्लोर में आप जाते हैं तो एक बेडरूम मिलता है और एक आपको सर्वेंट रूम मिलता है। दोस्तों जहाँ पर मैं खड़ा हूँ, आप मेरे पीछे देखें कि ये मंदिर है, शंकर जी का मंदिर है। आज यहाँ पर कार्यक्रम हो रहा है और इस सोसाइटी के अंदर करीब करीब दो हज़ार villas हैं। सौ एकड़ की सोसाइटी है, ready to move in society है। तो दोस्तों ये सत्रह सौ बयालीस स्क्वायर फीट का विला है, ई टाइप का विला है। इसमें पाँच छः साइजेस हैं टोटल villas के, जिसमें अस्सी गज के का ये विला है। इसके बाद एक फोर बी एच के का विला आता है, फिर देन और साइजेस आते हैं। लेकिन आज स्पेसिफिकली मैं इस वीडियो में सिर्फ ई टाइप का विला दिखाऊंगा जो कि सत्रह सौ बयालीस स्क्वायर फीट है और अस्सी गज के लगभग प्लॉट एरिया में इसका कंस्ट्रक्शन है। आप सामने देख सकते हैं, सामने का जो एलिवेशन है, ये जो आपका एरिया है, ये छोटा सा आपको गार्डन मिलता है, इतना सा गार्डन मिलता है आपको। और इस गार्डन के साथ के बगल से आपको ये गाड़ी की एक पार्किंग मिलती है, जो ये है। आप गाड़ी की पार्किंग आप लेंथ देख सकते हैं और आप एक गाड़ी की पार्किंग बाहर फुटपाथ में कर सकते हैं। अगर आप फुटपाथ आप देखें तो काफी वाइड फुटपाथ है, आप यहाँ पर एक गाड़ी अलाउड है, आप दो गाड़ियों की पार्किंग कर सकते हैं। छोटा सा गार्डन है, वैसे ये कॉर्नर है, कॉर्नर विला है, तो कोई वैसे कॉर्नर विला का कोई खास फायदा नहीं है, बस एक फायदा है कि आपको एक साइड में एक जगह मिल जाती है जहां से आप पार्किंग वहां पर एडिशनल आप कर सकते हैं। जैसे ही घर के आप अंदर एंटर करते हैं तो आपको लिविंग रूम मिलता है और लिविंग रूम के साथ ये एक आपको पाउडर रूम मिलता है, वॉशरूम।
आपको एक यहाँ पर किचन मिल जाती है और किचन का साइज आप देखें, अच्छा खासा साइज है किचन का। इससे एक छोटा विला है 1450 स्क्वायर फीट का, उसका जो किचन है बहुत छोटा है, लेकिन उसमें ग्राउंड फ्लोर में एक रूम मिल जाता है लिविंग रूम के साथ में 1450 स्क्वायर फीट में। फर्स्ट फ्लोर में दो बेडरूम मिल जाते हैं। तो इसमें लेकिन ओपन टेरेस ओपन है और ढाई फ्लोर बना है, तो उससे ज़्यादा अच्छा लेआउट इसका निकल के आता है। किचन साइज बड़ा आता है, लेडीज़ को किचन बहुत पसंद है, इसलिए ये साइज जल्दी बिकता है। और जो 1450 स्क्वायर फीट है वो साइज बेचने में काफ़ी दिक्कत होती है क्योंकि किचन बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज का है। तो दोस्तों आप पीछे, इसके पीछे आपको यहाँ पर वॉशिंग एरिया मिल जाता है और अच्छा खासा वॉशिंग एरिया है यहाँ पर। इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ फर्स्ट फ्लोर में। यहाँ से स्टेयर्स हैं और स्टेयर्स के साइड में भी आपको जगह है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से इसको डिजाइन कर सकते हैं जैसा आप चाहें, लेकिन स्पेस यहाँ पर है। काफी सुंदर बन जाता है ये विला आफ्टर इंटीरियर। और स्टेयर्स में जो पत्थर लगा है ग्रेनाइट है, अच्छी क्वालिटी का पत्थर है और ये पूरा विला एज इट इज जैसे बिल्डर ने बना के दिया है वैसा है। जैसे ही आप एंटर करते हैं तो आपको एंटर करते ही एक रूम यहाँ पर मिलता है, आपको ये रूम मिल जाता है। रूम का अगर साइज देखें तो करीब करीब तेरह बाई दस का रूम है और इसके साथ में आपको एक वार्डरोब मिल जाती है यहाँ पर। और वार्डरोब के साथ में ये जो स्पेस है आपका एक चेंजिंग रूम बना सकते हैं इसको। इसके अलावा ये वॉशरूम है और वॉशरूम का साइज भी अच्छा खासा साइज आता है। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ सेकंड बेडरूम। सेकंड बेडरूम आपका विला के जो फ्रंट साइड में खुलता है, इसलिए इसमें लाइट, नेचुरल लाइट ज़्यादा होती है और रूम का जो साइज है वो काफ़ी अच्छा है। और इसके साइड में अंदर काफ़ी बड़ी वार्डरोब आ जाती है। ये जो वार्डरोब है बिल्डर ने बना के दिया है, एज इट इज ऐसा ही बना के दिया है, ऑनर ने कोई भी काम नहीं कराया है। अगर आप खुद काम कराना चाहें, अपनी वार्डरोब बनाना चाहें तो आप ऊपर तक वार्डरोब बनाएं और काफी बड़ी वार्डरोब बनेगी। इसके बाद यहाँ पर आपको अब मिल जाता है एक वॉशरूम, और वॉशरूम, इसका वॉशरूम का भी साइज काफी अच्छा है और इसमें भी नेचुरल लाइट बहुत अच्छी है क्योंकि यहाँ से लाइट बाहर से आ रही है विंडो से। और यहाँ ये आपका ये जो बालकनी है, मैं आपको बालकनी दिखाऊं, इसकी बालकनी थोड़ा सा काफ़ी अच्छी है, एक खुल नहीं रहा, कुछ प्रॉब्लम है। आप देखें बालकनी का जो विड्थ है करीब करीब पौने पाँच फीट की विड्थ मुझे नज़र आ रही है और इसकी लेंथ भी काफ़ी अच्छी है और बाहर का आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा लग रहा है बाहर का इसका आ, इसके विला के बाहर का एरिया। इसके बाद मैं आपको ले चलता हूं second floor. Second floor half बना हुआ है और हाफ ओपन टेरेस है। हाफ में आपको एक बेडरूम मिल जाता है और एक सर्वेंट रूम मिल जाता है विद वॉशरूम। टोटल तीन बेडरूम है, तीनों में वॉशरूम है, सर्वेंट रूम है उसमें भी वॉशरूम है और एक आपको लिविंग रूम में भी वॉशरूम मिल जाता है। यह बेडरूम, इसका भी साइज वही तेरह बाई दस का साइज है। वॉशरूम अच्छा खासा वॉशरूम है इसके अंदर, आप देखें। यहां पर आपको मिल जाती है वार्डरोब। वार्डरोब के मैं विड्थ आपको डेप्थ दिखा देता हूं। मैंने किसी वार्डरोब में आपको डेप्थ नहीं दिखाई नीचे, लेकिन आप इसकी डेप्थ देखें, अच्छी डेप्थ है वार्डरोब की। ऊपर से भी अंदाजा आपको लग जाएगा क्योंकि ऊपर खाली स्पेस है, करीब दो फीट की डेप्थ है इसकी वार्डरोब की। इसके बाद ये जो सीढ़ी स्टेयर्स की ग्रिल है, ये आयरन की है, आप इसको चेंज कर सकते हैं, आप इसको ग्लास की लगा सकते हैं, आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। ये टेरेस है, टेरेस में नॉर्मल है और इसमें अगर पानी भर जाए बाई चांस, अगर ये ब्लॉकेज हो जाए, ये किसी भी वजह से अगर कोई घर में नहीं रहता है और मिट्टी भर जाए या कोई पक्षी मर जाए और ये ब्लॉकेज हो जाए तो पूरा पानी भर जाता है और इस पानी भरने की वजह से पूरे घर में सीपेज आ जाता है। ये एक मेजर प्रॉब्लम होती है बिलाज में, जिसमें मेंटेनेंस नहीं होता। अगर आप घर में रहते हैं और मेंटेन करके रखते हैं तो ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आती है। तो इसी कारण से आपको कई बार दिखता है कि घर में सीपेज दिख रहा है और डैम्पिंग नजर आ रही है, लेकिन ऐसा तब नहीं होगा जब आप इसमें रहेंगे और मेंटेन करके रखेंगे। क्योंकि घर पूरा जड़ से ऊपर तक आपका है, इसलिए आपको इसका मेंटेन करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपकी है और अगर आप उसको मेंटेन करके रखेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। पूरी सोसाइटी हंड्रेड एकड़ की है और इसके बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारे साइजेस की वीडियोस मैं बना चुका हूँ। जो सबसे बड़ा साइज है ए टाइप विला बोलते हैं, देन उसके बाद जो टाइप है वो बी और सी टाइप है। इवन सी टाइप विला थोड़ी बड़ा है क्योंकि उसमें बैक साइड में गार्डन होता है और ए साइड ए टाइप विला में भी गार्डन होता है। बाकी के जो विलाज हैं उसमें बैक यार्ड नहीं होता है, फ्रंट में छोटा सा लॉन दिया जाता है। और इस विला की जो प्राइस है वो स्टेबल नहीं है, ये मतलब किसी भी विलास की जो प्राइस है स्टेबल नहीं है। उसका कारण है कि जो विला का जो प्राइस है वो बहुत कम है। अगर आप साढ़े सत्रह सौ स्क्वायर फीट के आप अपार्टमेंट कहीं लेने जाते हैं तो डेढ़ करोड़ रुपए से नीचे नहीं आता है।
और अगर आप साढ़े सत्रह सौ स्क्वायर फीट का ये विला जो कि ज़मीन से है और सारी सोसाइटी की जो फैसिलिटीज़ हैं वो सब कुछ इसके अंदर हैं, Clubhouse, पार्क, जिम्नेजियम, एक मंदिर, मार्केट, एवरीथिंग इसमें अवेलेबल है। तो इसकी ऑब्वियस सी बात है इसकी डिमांड ज़्यादा होगी, क्योंकि मार्केट में विलास के ऑप्शंस ज़्यादा नहीं हैं। अगर आपको ये विला डेढ़ करोड़ रुपए से नीचे मिलता है तो आप समझ सकते हैं कि उसके जो प्राइजेस हैं वो स्टेबल नहीं होंगे, क्योंकि इसके प्राइजेस वहाँ तक पहले उससे ऊपर जाएंगे जितने में आपको अपार्टमेंट मिलता है। और इस विला का जो प्राइस है अपार्टमेंट से अभी नीचे आ रहा है, तो इसलिए मैं विला का जो प्राइस है कोट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप साढ़े सत्रह सौ स्क्वायर फीट के विला का प्राइस आप एज्यूम कर सकते हैं कि कितना कितना प्राइस होना चाहिए। और आप मुझे कॉल करें, मैं आपको इसके एक्चुअल प्राइस बताऊंगा जिस समय आप मुझे कॉल करेंगे और जिस प्राइस में वो अवेलेबल होगा उस टाइम पर उस समय बताऊंगा, क्योंकि प्राइस रेगुलर वेरी कर रहे हैं, हर महीने हर टाइम वो आप वेरिएशन आप देखेंगे, क्योंकि आज जिस रेट पर एक विला है और उसके वो सेल हो जाता है, जब दूसरा विला आता है वो डिफरेंट रेट पे आता है, इसलिए हम उसको एक प्राइस में नहीं बांध सकते हैं। प्राइस हमेशा डिमांड और सप्लाई पर डिपेंड करता है। अगर डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है तो प्राइस वेरी करेंगे, और अगर सप्लाई कम है, सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड कम है तो प्राइस स्टेबल हो जाते हैं या ड्रॉप करने लगते हैं थोड़ा थोड़ा स्लाइटली। तो दोस्तों यहाँ पर सिचुएशन ये है कि विलास की डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, इसलिए प्राइस स्टेबल नहीं हो रहे एक जगह। और अगर आप यहाँ पर कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं इस टाइम, तो आने वाले टाइम पे आपको या कभी भी आपको लॉस नहीं होगा, प्राइस नीचे नहीं जाएंगे। और वैसे भी ज़मीन से जुड़ जुड़े घर में, जिसमें ज़मीन हो और आपका उस पे घर हो, उसके प्राइस कभी भी नीचे नहीं जाते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम tribhuwan singh है, मैं रेरा सर्टिफाइड प्रॉपर्टी कंसल्टेंट हूँ और मैं Paramount golf foreste में मेरे पास काफ़ी सारी प्रॉपर्टी है, इसमें मैं डील करता हूँ। तो अगर आप इस प्रॉपर्टी को लेना चाहते हैं या इसके बारे में कुछ जानना चाहते हैं, प्राइजिंग, रजिस्ट्री, लोन, ये सब कुछ मैं आपको कॉल पर बताऊंगा। आप मुझसे संपर्क करें। मेरा फ़ोन नंबर है seven eight three eight six nine six eight one seven. Thank you.